दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद के एक सिवियर डायबिटीज के पेशन्ट है डायबिटीज के एक सिवियर पेशन्ट होने के नाते दिन में कई बार उनका शुगर लेवल मॉनिटर होता है जिस हिसाब से उनका शुगर लेवल बढ़ता है गिरता है उसी के अनुसार उनको दवाई लेनी होती है इंसुलिन के इंजेक्शन लेने होते है और उसी अनुसार उनका खान पान और डायबिटीज एक ऐसी बिमारी है कि जब सिवियर होती है तो उसके साथ जुड़ी हुई बहुत सारी कॉंप्लिकेशन होती है डायबिटीज का असर इंसान के हाट पे भी पड़ता है किड्मी पर भी पड़ता है आँखों पर भी पड़ता है पूरे नर्वस सिस्टम पर भी पड़ता है सिवियर डायबिटीज का एक बहुत मेजर खत्रा शुगर लेवल गिरने का होता है जिसे हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं अगर किसी सिवियर डायबिटिक पेशेंट का शुगर लेवल पचास के नीचे गिर जाए तो उनकी जान को भी खत्रा हो जाता है किसी भी डायबिटीज के पेशेंट का शुगर लेवल कभी 80 से नीचे आने नहीं दिया जाता तो अर्विंद केजरिवाल ऐसी सिवियर डायबिटीज के पेशेंट है लेकिन इस डायबिटीज के बावजूद भी इतनी बीमारी के बावजूद भी आज तक अर्विंद केजरीवाल जी ने अपनी डायबिटीज को, अपने स्वांस्त को, अपनी देश के सेवा में कभी अठचन नहीं डालने दिया, चाहे अन्शन पर बैठना हो, एक बारी वह सुन्दर नगरी में अन्शन पर बैठे, एक बार जंतर मंतर पे अंशन पे बैठें, वो दिन रात दिलनी वालों के हितमे सुबह से लेके रात तक काम करते हैं, देश के अलग-अलग हिस्सों में जाते हैं, अपने स्वास्त को ध्यान ना रखते हुए भी, अपनी वो देश की सेवा में कभी भी उन्होंने आज तक स् से अर्विंद केजरिवाल जी को भारतिय जंता पार्टी शासित केंदर सरकार ने गिरफतार किया है, उनके स्वास्त पर एक जबरदर्स्त खतरा मंडरा रहा है, जब वो एडी की कस्टडी में थे, तो तीन बार उनका शुगर लेवल गिरा, एक बार उनका शुगर लेवल 46 तक पहुँच गया, जो किसी भी व्यक्ति के लिए जान लेवा साबित हो सकता है, अर्विंद केजरिवाल जी का पिछले बारा दिन में साड़े चार किलो वजन घट गया है, एक डायबिटीज का पेशन्ट होते हुए, इतने कम समय में, इतना जादा वजन घटना, कई प आज मैं भारतिय जनता पार्टी को ये कहना चाहती हूँ, कि पूरा देश आज उन्हें देख रहा है, आज देख रहा है कि किस तरह से भारतिय जनता पार्टी ने जूटे केस लगा कर अर्विंद केजरिवाल को जेल में डाल दिया है, जहां आज उनके स्वास्त को खत्रा हो रहा है, किसी नॉर्मल व्यक्ति के लिए भी बारा दिन में साड़े चार किलो वजन घटना कोई नॉर्मल बात नहीं है, किसी ऐसे व्यक्ति के लिए भी जिसे स्वास्त की समस्याएं नहीं है, लेकिन एक सिवियर डाइबिटीज के पेशिंट के लिए बारा दिन में खतरनाक चीज है इसलिए मैं बार्ति ए जंता पार्टी को यह चेटावनी दे रही हूं कि आज पूरा देश आप पर नज़र रख रहा है अगर हिरासत में अर्विंद केजरिवाल के स्वास्त को कुछ हो जाता है तो ये देश आपको माफ नहीं करेगा यहां तक कि भगवान भी आपको माफ नहीं करेगा क्योंकि आप इस हद तक गिरे हैं सिर्फ अर्विंद केजरिवाल को पुचलने के लिए आदिशे हम उनकी हिल्थ कंडिशन को बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं क्योंकि उनकी चाहे जो शुगर लेवल में फ्लक्टुएशन हुआ है चाहे साड़े चार किलो वजन का घटना हो मात्र बारा दिन में ये एक बहुत गंभीर बात है ये बहुत सीरियस बात है तो जैसे भी जरूरत होगी लीगल रेमिडी इसकी बहुत चल्दी हम लेंगे देखिए तिहार का प्रशासन भारतिय जनता पट्टी के IS IPS अफसर चलाते है आज अर्विंद केजरीवाल को जूटे केस में डालने की साज़िश भारतिय जनता पट्टी ने करी है ये जानते हुए करी है कि अर्विंद केजरीवाल को सिवियर डायबिटीज है एडी ने क्यों मांगी जुडिशल कस्टिडी अर्विंद केजरीवाल की जब उनको गिरफतार किया था तो ED ने कहा था कि वो पूछताच करने के लिए गिरफतार कर रही है उन्होंने कहा था कि वो समंस पर नहीं आए इसलिए गिरफतार कर रही है लेकिन पूछताच खतम होने के बाद judicial custody मांगने का क्या कारण है क्या एक sitting chief minister flight risk है कि वो भाग जाए जाएंगे कि वो गायब हो जाएंगे बिल्कुल भी नहीं है लेकिन ये अरविंद केजरिवाल को कुचलने का एक तरीका है मुझे कोई भी प्रशासन ये बता दे कोई भी डॉक्टर ये बता दे कि बारा दिन में साड़े चार किलो वजन कम होना कोई नॉर्मल चीज है किस व्यक्ति जिसको कोई बीमारी नहीं है उसके लिए भी नॉर्मल चीज नहीं है लेकिन जिसको acute diabetes है, severe diabetes है उस व्यक्ति के लिए इसके बहुत serious complications हो सकते हैं हम बिलकुल आज अपने वकीलों से बात करेंगे, आज हाई court में वैसे भी अर्विन के जरिवाल जी की गिरफतारी को challenge करने की हमारी petition लगी हुई है, इस petition का क्या order आता है, उसके बाद हम एक बार ये अपने सारे वकीलों से बात चीट करके अगले steps लेंगे कि घा entrainer करें हैं? हम तो कही रहे थे कि उनका तो मकसद यही है, किसी ना किसी केस से, किसी ना किसी जूटे आरोप से अम आदनी के एक एक नेता को जेल में भेजना, उन्होंने तो खुद ही हमारे आरोप का जवाब दे दिया है कि उनका मकसद ही यही है कि आम आदनी पार्टी के नेताओं को किसी जूटे केस में फसा कर जेल बेज देना। भारतिय जनता पार्टी अपनी अलग-अलग एजनसियों के माध्यम से छुपकर चाहे ED हो चाहे CBI हो चाहे income tax notice हो चाहे अब defamation के केस हो इनके पीछे छुपकर आम आदनी पार्टी पे हमला कर रही है राजनेतिक हमला कर रही है अगर उन्हें हमारा सामना करना है तो चुनाव करें कियो अलग-अलगड़ एजंस माध्यम से क्यूं वो अलग-अलग तो एंस के माध्यम से माध्यम से है अम आदमी पार्टी पीछ चुपकर भार करने का काम कर्रहे है तूँ है कि मैंने तो कहां ही है कि कोई मेरा ही बहुत करीबी विक्ति है कि जिसको जिसने अप्रोच किया वो मेरे ही बहुत करीबी विक्तियों में से एक है ये बाद तुम